अस्सलाम वालेकुम, welcome to my Sahar Haroon kitchen. दोस्तों, आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं rvaaurbesnke laddu, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। और इसे मैं बनाऊंगी एक नई ट्रिक के साथ, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम जब भी बेसन या रवे के लड्डू बनाते हैं तो भूनने में अक्सर हमारा बेसन जो है वो जल जाता है और उसमें एक अजीब सी स्मेल आने लगती है। तो आज हम इसे नई ट्रिक के साथ बनाएंगे। तो सारे सामान अपने एक मेजरमेंट के हिसाब से मैंने लिया है। आप अपने कोई भी कटोरी या कोई भी कप या गिलास कोई भी नाप लें। तो जितना हमें बेसन लेना है उतना ही हमें रवा लेना है। यहाँ मैंने एक गिलास ये बेसन लिया है और इसको भी हमने छान लिया है, और एक ही गिलास मैंने यहाँ ये रवा लिया है और इसको भी मैंने अच्छी तरह से छान लिया है दो बार। और पहले हम इसे मिला लेते हैं। मिलाने के बाद यहाँ मैंने ये लिया है एक कटोरी फुल भरकर ये घी, देसी घी, क्योंकि देसी घी में बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। और अगर नहीं है तो फिर ऑप्शन है कि आप इसे डालडा घी में या रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। तो इसे सबसे पहले हम मिला लेते हैं। और घी मिलाने का तरीका ये है कि आप इसमें इस तरह से मुट्ठी बांध के देखेंगे तो अगर मुट्ठी आपकी बनने लगती है तो इसका मतलब इसमें जो हमने घी ऐड किया है वो बिल्कुल परफेक्ट है। और इसे हम दूध से टाइट एक डो तैयार करेंगे। और दूध जो है वो रूम टेम्परेचर पर लेना है, ना ठंडा ना गर्म। तो इस तरह से हमने देखा तो ये देखिए मुट्ठी इसमें बनने लगी, इसलिए इसमें मोयन जो है वो बिल्कुल परफेक्ट है। और इसके बाद यहाँ मैंने ये ये रूम टेम्परेचर का दूध ले लिया है। तो ये मैंने एक ही कप लिया है। अब देखते हैं इसमें हमें कितना लग जाएगा। थोड़ा थोड़ा डल ऐड करेंगे हम इसमें और इसका एक टाइट डो हम तैयार करेंगे। जिस तरह हम पूरी का डो तैयार करते हैं सिर्फ उसी तरह ही हमें इसे तैयार करना है। तो हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है और ये देखिए हमने इसे टाइट ही तैयार करा है। अब हमें क्या करना है कि इसके इतने इतना बड़ा पीस ले लेंगे और रफली हमें इसकी इस तरह से शेप देनी है। चाहे आप गोल दे दें या ऐसे दे दें, एक रफली हमें इसका ऐसे पोर्शन लेकर और तैयार करना है, क्योंकि इसको हम डीप फ्राई करेंगे। तो इस तरह से हम बना लेते हैं सारे।
तो ज़्यादा बड़ा बड़े भी ना बनाएं और बहुत ज़्यादा छोटे भी ना बनाएं। तो इस तरह से हम सारे बनाकर तैयार कर लेते हैं। सारी हमने इसे इस तरह से रफली बनाकर तैयार कर ली हैं और गैस पे मैंने ये इसमें घी डाल दिया है और अच्छी तरह से ये गर्म हो गया है और फ्लेम जो है वो स्लो कर दिया है। अब हम इसमें ये जो हमने बना के रखी थी ये हम ऐड कर देंगे और इस पे गोल्डन कलर आने तक हम इसको फ्राई कर लेते हैं। तो ये बहुत अच्छी ट्रिक है लड्डू बनाने की, जिससे हमारा रवा या बेसन बिल्कुल भी भूनने से जलता नहीं है और ये एक्स्ट्रा जो है वो खस्ता बनकर बिल्कुल तैयार होते हैं। तो सारी ही हम डाल देंगे इसमें, क्योंकि हमने इस कढ़ाई में ऑयल ज़्यादा घी सॉरी घी ज़्यादा डाला है, इसलिए हम सारी इसमें डाल देते हैं और इसको स्लो फ्लेम पर हम फ्राई होने देते हैं। तो दो मिनट हो गए हैं और दो मिनट में ही देखिए इस पर इतना अच्छा सा कलर आ गया है। तो इसे हर आधे मिनट बाद इस तरह से चलाते जाएं, वरना जो सबसे नीचे होंगे वो जल जाएंगे और ऊपर वाले जो होंगे वो कच्चे रह जाएंगे। इसलिए इसे ज़रूर से इस तरह से ऊपर नीचे करते रहें और इस पे जब तक कि गोल्डन कलर ज़्यादा अच्छा सा ना आ जाए इस तरह से, तब तक आप इसे फ्राई करते रहें। तो इसे फ्राई होने में कम से कम छः मिनट का टाइम लगा है, छः से सात मिनट का। अच्छी तरह से फ्राई हो गई हैं। हमें ऐसा ही कलर इसका चाहिए था। पास से मैं आपको दिखा देती हूँ इसका कलर कि इस कलर की हमें चाहिए थी। तो सारी हम इसे निकाल लेते हैं प्लेट में और इसे दस मिनट के लिए हम ठंडा होने देते हैं। वो हमारी ठंडी हो रहा है। तो यहाँ मैंने लिया है थोड़ी सी किशमिश, बादाम और काजू। तो यहाँ मैंने गैस पर रख दिया है घी, थोड़ा सा दो चम्मच डाला है और इसमें मैं सारे ड्राई फ्रूट डाल देती हूँ। ड्राई फ्रूट पूरी तरह से ऑप्शनल है, पसंद हो तो डाल दें और नहीं पसंद हो तो ना डालें, या इसके अलावा और जो आप चाहें वो भी आप डाल सकते हैं। तो गैस का फ्लेम हम स्लो रखेंगे और स्लो फ्लेम पे हम इसे दो मिनट के लिए बस ऐसे ही सौटे करेंगे ताकि ये थोड़े से टेस्ट में और ज़्यादा अच्छे हो जाए और क्रंची हो जाए। और उसके बाद हम इसमें पकाएंगे इसी पैन में शीरा यानी चीनी की चाशनी, जो कि हम लड्डू में इस्तेमाल करेंगे। तो इसे दो मिनट के लिए हम इसे सौटे कर लेते हैं। चलिए दो मिनट हो गए हैं और ये भी अच्छी तरह से सौटे हो गई हैं, क्रंचीनेस बढ़ गई है और किशमिश देखिए फूल चुकी है। तो इसको हम निकाल लेते हैं दूसरे बर्तन में और इसी में अब हम चाशनी पकाएंगे। चाशनी का मेजरमेंट कुछ यूँ है कि यहाँ मैंने जिस गिलास से वो सब नापा था उसी गिलास से एक गिलास और आधा गिलास मैं और डालूंगी, क्योंकि मेरे यहाँ ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं और आप लोग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चीनी ऐड कर सकते हैं। तो डेढ़ गिलास चीनी के अकॉर्डिंग यहाँ हम इसमें आधा गिलास पानी ऐड कर देंगे और इसको हम दो तार की चाशनी बनाएंगे, यानी कि कम से कम दस से बारह मिनट तक हम इसको पकाएंगे। और दो तार की चाशनी का मतलब मैं आपको बता दूंगी कि जब हम उंगली पर इसे देखेंगे तो ये आपस में दो तार इसमें बने। तो इसको अब हम पकना पकने देते हैं और दस मिनट बाद हम आपको दिखाते हैं। तो पकते हुए कम से कम दस मिनट हो गए हैं और ये बहुत अच्छी तरह से गाढ़ी भी हो गई है। तो मैं दिखा देती हूँ, दो तार का मतलब बहुत ज़्यादा गर्म है। तो इस तरह से चम्मच में हमने एक ड्रॉप लिया है और इसको हम इस तरह से रखेंगे तो ये देखिए इस तरह से ये तार बन रहा है। तो इसी को कहते हैं कि हम दो तार की या एक तार की चाशनी बनाना। तो गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देते हैं और इसको हम ठंडा होने देते हैं। बहुत गर्म गर्म उसमें नहीं मिलाना है। तो इसको हम दस मिनट के लिए ठंडा होने देते हैं। तो ये बिल्कुल ठंडे हो गए हैं और इधर हमारे ड्राई फ्रूट भी तैयार हैं और चाशनी भी तैयार है। तो अब हमें क्या करना है कि इसको हमें इतने बड़े बड़े टुकड़ों में हम पहले तोड़ लेते हैं इस तरह से, और कितनी आसानी से ये देखिए टूट रहे हैं। और इसको हम ग्राइंडर जार में डालकर इसको पीस लेंगे। तो प्रोसेस थोड़ा सा लंबा है, लेकिन जब कोई चीज़ बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है तो उसकी लेंदीनेस मायने नहीं रखती है। तो इस तरह से हम पहले तोड़ लें, डायरेक्ट ना डालें क्योंकि डायरेक्ट डालने से वो पिस नहीं पाएगा अच्छी तरह से। तो थोड़ा थोड़ा सा इसे तोड़ लें और फिर ग्राइंडर जार में डालकर इसको पीस लें। तो पीस कर लाते हैं, फिर हम दिखाते हैं। तो सारा हमने इसमें पीस लिया है अच्छी तरह से, और पीसने के बाद अब हम इसमें मिलाएंगे ये जो हमने ड्राई फ्रूट तैयार करके रखे थे ये, और जो हमने ये शीरा तैयार करके रखा था इसमें मैंने इलायची के बीज भी डाल दिए थे, तो ये भी हम डाल देंगे। तो पहले हम थोड़ा सा डालेंगे इसमें और इतना मिला लेते हैं, फिर हम इसमें और डाल देंगे। तो बहुत ज़्यादा गर्म ना डालें, थोड़ा सा इसे चाशनी को ठंडा कर लें और फिर डालें। तो पहले हम इसे इतना मिला लेते हैं क्योंकि इस बैटर को हमें बिल्कुल भी पतला नहीं करना है, क्योंकि लड्डू बनाने हैं हमें इसके। तो हाथ से मिलाएंगे। तो शीरा सारा हमने इसमें डाल दिया है और थोड़ा सा शीरा मेरा इसमें बच गया है तो वो मैं अलग रख देती हूँ, क्योंकि जितनी ज़रूरत थी उतना ही हमने इसमें ऐड करा है, क्योंकि ज़्यादा पतला हो जाएगा तो ये बन नहीं पाएंगे। हाथों पे इस तरह से हमने घी लगा लिया है। अब हमें इसमें से जितना बड़ा आपको लड्डू रखना है उतना बड़ा हम रख देते हैं। इस तरह से दबाते हुए हम इसे बनाएंगे।
तो ये देखिए, बिल्कुल आप इसे लड्डू की शेप दे दें। और यहाँ मैंने कुछ बादाम ले लिए हैं, तो इसे मैं ऊपर से इस तरह से चिपका देती हूँ क्योंकि देखने में बहुत खूबसूरत लग रहा है इससे। और वैसे भी अंदर हमने इसमें ड्राई फ्रूट डाले हैं। तो यहाँ ये मैंने इस तरह से दो से तीन बना कर रख लिए हैं। एक और मैं आपको बना के दिखा देती हूँ कि इस तरह से इतना पोर्शन हम लेंगे जितना बड़ा आपको लड्डू रखना है, चाहे आप छोटे रखें या बड़े। और इस तरह से हम इसको बनाते जाएंगे। तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे, आप इसे पंद्रह से बीस दिन तक इसे रख के खा सकते हैं। और पहली बात तो कोई भी चीज़ इतनी ना बनाएं जितनी बहुत ज़्यादा दिन तक वो चले। कोई भी चीज़ बनाएं तो इतनी बनाएं कि वो ताज़ी बनाएं और ताज़ी ही उसको दो चार दिन में ख़त्म कर लें। तो इस तरह से हम सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेते हैं। देखा दोस्तों, कितनी जल्दी और आसानी से हमारे ये लड्डू बनकर तैयार हैं। तो इसे बनाने में थोड़ा सा टाइम तो लगा है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बने हैं और बहुत ज़्यादा ये दिखने में भी अच्छे खूबसूरत लग रहे हैं। तो इस टाइम वैसे भी बाहर की चीज़ें खाना बहुत ज़्यादा रिस्की है, तो इसे कोई भी फेस्टिवल पे या किसी भी चीज़ पर आप आसानी से बना सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। लाइक करें, comment करें और फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर से शेयर करें। मिलती हूँ ऐसे ही नई और अच्छी रेसिपी के साथ। तो हमें अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।